दोस्तों blur अभी फ़िलहाल ट्रेड कर रहा है 75 सेंट्स पे। इसका ऑल टाइम हाई आप देख सकते हैं यहाँ पे पाँच डॉलर था। कल Airdrop मिली है और ऑन एन एवरेज लगभग हज़ार से डेढ़ हज़ार डॉलर तक की Airdrop मिली है। ये वीडियो blur के ऊपर मैंने अक्टूबर में आपके लिए बनाया था, जब मैंने आपको दिखाया था कि कैसे आप blur की Airdrop में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको करनी है इस Airdrop के एलिजिबल होने के लिए। Vela DXP token अभी 6.3 डॉलर्स पे चल रहा है। मैंने 15 दिन पहले आप लोगों के लिए वीडियो बनाया था पांच ऐसी डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस का जिन पर आपको नज़र रखनी है, जो आपको अच्छे खासे रिवॉर्ड्स दे सकती हैं। तो इस वीडियो में इन दोनों प्रोजेक्ट्स को हम कवर करेंगे। Blur का Season 2 Airdrop का चालू हो चुका है, उसमें आप कैसे पार्टिसिपेट करेंगे और DXP यानी कि Vela Exchange पर कैसे आपको पार्टिसिपेट करना है और एग्जिस्टिंगली आप क्या इस पर कर सकते हैं ताकि आप इसकी फ्यूचर Airdrop के एलिजिबल हों। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और इस टाइप की कंसिस्टेंट अल्फा कंसिस्टेंट इन्फॉर्मेशन अगर आगे चल के आप नहीं मिस करना चाहते तो बेल नोटिफिकेशन दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Season 1 की जो Airdrop है वो कल लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करी गई है और ऑन एन एवरेज एक हज़ार से डेढ़ हज़ार डॉलर तक की ये Airdrop मिली है। Season 2 यहाँ पर चालू हो चुका है और इस टाइम पर आपको बिड पॉइंट्स भी मिलेंगे और यहाँ पे लिस्टिंग पॉइंट्स भी मिलेंगे। एग्जैक्ट फॉर्मूला क्या है इन पॉइंट्स का अभी तक यहाँ पर नहीं दिखाया गया है, अभी तक डिस्क्लोज नहीं किया गया है। बट 14 मार्च तक अगर आप यहाँ पर लिस्टिंग पॉइंट्स या बिड पॉइंट्स अर्न करते हैं तो आपको double the amount of normal points यहाँ पे दिए जाएंगे और डिपेंडिंग ऑन आपके कितने पॉइंट्स इकट्ठे होंगे उस पर आपको Season 2 की Airdrop दी जाएगी। तो आइडिया बहुत सिंपल है, पॉइंट्स इकट्ठे करने के लिए आपको यहाँ पे Blur में जाना है, कलेक्शंस पे जाना है। यहाँ पे जो टॉप 5 कलेक्शंस हैं बेसिकली उन पर ध्यान दीजिए। यहाँ पर आके आप किसी भी कलेक्शन के ऊपर बिड्स प्लेस कर सकते हैं। जितनी ज़्यादा बिड आपकी फ्लोर प्राइस के पास होगी उतने ज़्यादा आपको यहाँ पे पॉइंट्स दिए जाएंगे। जैसे अदर डीड का भी देख सकते हैं, फ्लोर प्राइस 1.7798 चल रहा है, यहाँ पे बिड आपकी 1.83 है। जितनी फ्लोर प्राइस के नज़दीक होगी उतने ज़्यादा पॉइंट्स मिले जाएंगे उन बिडर्स को जिनकी बिड्स जो है फ्लोर प्राइस के सबसे ज़्यादा नज़दीक होंगी। दूसरे पॉइंट्स यहाँ पे आप देखेंगे वो लिस्टिंग पॉइंट्स हैं, यानी कि अगर मान लीजिए आपके पास टॉप की कलेक्शंस के कुछ एन एफ टीज़ हैं तो यहाँ पर आके आप उनको लिस्ट कर सकते हैं और यहाँ पर भी जितना फ्लोर प्राइस के नज़दीक आपका लिस्टिंग यहाँ पे प्राइस होगा उतने ही ज़्यादा आपको पॉइंट्स दिए जाएंगे। अब यहाँ पर अभी रेंज नहीं दी गई है कि कितनी रेंज में भी आपको पॉइंट्स मिलते रहेंगे। मान लीजिए लिस्टिंग प्राइस या जो फ्लोर प्राइस है उसके 10% 20% तक अगर आपका प्राइस है तब भी आपको पॉइंट्स दिए जाएंगे कि नहीं, ये अभी डिटेल यहाँ पर नहीं दी गई है। बट एज लेने के लिए अगर आपके पास यहाँ पे एन एफ टीज़ हैं या आपके पास फंड्स हैं कि आप बिड कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पर शुरू में अच्छे पॉइंट्स एक्यूमुलेट करने की यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 24 आवर लीडर बोर्ड चल रहा है। मैंने यहाँ पे कुछ ना कुछ लिस्टिंग कर दी है तो मेरे यहाँ पे पोजीशन आ गई है और साथ ही साथ यहाँ पे मेरे पॉइंट्स भी यहाँ पे जनरेट होने शुरू हो गए हैं। अगर आप पहली बार blur यूज़ कर रहे हैं तो बहुत आसान है। बेसिकली यहाँ पर आप देखेंगे अपना मेटामास्क कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे वॉलेट में जाएंगे, यहाँ पे फंड्स जो हैं वो थोड़े से डिपॉजिट करेंगे, ऐड फंड्स टू पूल, और उस पूल के फंड्स को आप यूज़ करके किसी भी कलेक्शन पर आके यहाँ पे आप बिड कर सकते हैं। एक बार आपके फंड्स डिपॉजिट हो गए उसके बाद आपकी कोई भी गैस फ़ी यहाँ पर नहीं लगेगी, तो सिर्फ डिपॉजिट करने में आपकी वन टाइम यहाँ पर गैस फ़ी लगेगी। अब अगर जो फंड्स आपको विड्रॉ करने हैं उसमें से, तो यहीं पे आप वॉलेट में क्लिक करके विड्रॉ फंड्स फ्रॉम पूल करेंगे तो आपके मेटामास्क में वो फंड्स वापस आ जाएंगे। अब यहाँ पे किसी भी कलेक्शन पे बिड करने के लिए आपको वो बेसिकली कलेक्शन पे जाना है, उस पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको बिड्स दिखाई देंगी और यहाँ पे आप प्लेस कलेक्शन बिड जब डालेंगे, अगर आपके पास फंड्स यहाँ पर होंगे तो आप डिपेंडिंग ऑन कितने यूज़ करना चाहते हैं यहाँ पे बिड अमाउंट एंटर करके आप प्लेस बिड कर देंगे, कोई आपकी गैस फी नहीं लगेगी और आपकी बिड जो है यहाँ पर एक्टिव हो जाएगी। और बिड आपकी एक बार एक्टिव हो गई और रेंज के अंदर हुई तो उसके बाद ऑटोमेटिकली आपके पाँच से दस मिनट के अंदर यहाँ पे पॉइंट्स जो हैं वो इकट्ठे होने शुरू हो जाएंगे। तो ये तो हो गया blur season 2 की Airdrop. अब जो नेक्स्ट है वो है Vela Exchange. पंद्रह दिन पहले जब मैंने आपके लिए वीडियो बनाया था इनका टोकन ऑलरेडी लाइव था, बट इनका अभी एक्सचेंज का बीटा ओपन नहीं था, तो अब ये बीटा फेज में आ चुके हैं, यानी कि कोई भी इसको आके ज्वाइन कर सकता है। और स्पेकुलेशन यही है कि यहाँ पर जो भी लोग बीटा में पार्टिसिपेट करेंगे उनको फ्यूचर में यहाँ पे dxp tokens की Airdrop दी जाएगी। तो Vela Exchange का dxp token आप ऑलरेडी यहाँ पर देख सकते हैं सिक्स पॉइंट थ्री डॉलर्स पे ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट अभी एक महीना भी नहीं हुआ है, एक महीने के अंदर अंदर यहाँ पर इनफैक्ट पंद्रह दिन के अंदर यहाँ पे सिक्स एक्स ऑलरेडी हो चुका है इसका प्राइस। ऑलमोस्ट पंद्रह दिन पहले मैंने आपके लिए यहाँ पे वीडियो शेयर किया था, उस टाइम पे तीन डॉलर थ्री पॉइंट सेवन डॉलर्स के आसपास इसका प्राइस चल रहा था। तो बीटा में पार्टिसिपेट करना काफ़ी आसान है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद एक बार आपका ये इंटरफेस ओपन हो गया, ये एक फ्यूचर्स एक्सचेंज है, यहाँ पर आप लॉन्ग कर सकते हैं, शॉर्ट कर सकते हैं, वही इंटरफेस है जो आपको बाकी एक्सचेंजेस पर भी मिलता है, और यहाँ पे अलग सी चीज़ नहीं है। फर्स्ट टाइम जब अपना वॉलेट यहाँ पे कनेक्ट करेंगे तो आपको कुछ फंड्स डिपॉजिट करने पड़ेंगे और उसके लिए आपको यूएसडीसी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट टाइम यूएसडीसी ही डिपॉजिट होंगे। तो यूएसडीसी अगर आपके पास वॉलेट में है पचास डॉलर, सौ डॉलर, दस डॉलर, तो वो भी आप आके यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हैं। ये आर्बिट्रम पर है तो डेफिनेटली आर्बिट्रम पर भी आप, क्योंकि यहाँ पे ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं तो उसका भी आपको आर्बिट्रम की फ्यूचर Airdrop में फ़ायदा होगा। एक बार आपके यहाँ पे फंड्स डिपॉजिट हो गए, उसके बाद आके यहाँ पे सीधा प्लेस कर सकते हैं लॉन्ग या शॉर्ट ऑर्डर्स। ये सारे पेयर्स हैं यहाँ पर जिन पे आप आके trading कर सकते हैं। अब मेरे पास जो फंड्स थे, मैंने मैक्सिमम फंड्स अपने जितने फंड्स हैं वो मैंने यहाँ पर स्टेकिंग में लगाए हुए हैं, इसलिए यहाँ पर आपको डिपॉजिट में कुछ फंड्स नहीं दिख रहे। तो स्टेकिंग भी एक ऑप्शन है, यहाँ पे आप इजीली यहाँ पे पैसिव इनकम अर्न कर सकते हैं बिना कुछ trading का रिस्क लिए। बट अगर आप Airdrop के एलिजिबल होना चाहते हैं तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ यहाँ पे एक दो ट्रेड्स ले लीजिए ताकि आपकी कुछ ट्रांजैक्शंस यहाँ पे बीटा फेज में इनकी कंप्लीट हो जाएं। तो यहाँ पे चलते हैं स्टेकिंग में, और स्टेकिंग में दिखाता हूँ मैं आपको कैसे कि आप यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। जितने भी आप यूएसडीसी डिपॉजिट करेंगे उसको as it is one to one यानी कि एक स्टेबल कॉइन रेशो के अंदर आप वीएलपी में मूव कर सकते हैं और वो मिंट यहाँ पे वीएलपी मिंट करने के बाद आप यहाँ पर उसको आके स्टेक कर सकते हैं। तो इस पर आपको 55.9% जो है वो एस्टिमेटेड एपीआर के हिसाब से रिवॉर्ड्स मिलने लग जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे अभी तक यहाँ पे 3.437 dollar worth of reward generate हो चुके हैं और ये जो रिवॉर्ड्स मुझे मिल रहे हैं ये vlp token में मिल रहे हैं। तो 0.54 टोकन्स मेरे इकट्ठे हो चुके हैं जिनकी वैल्यू अभी 3.4 डॉलर्स है। कभी भी आके आप इनको अनस्टेक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको एक अनस्टेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पे अनस्टेक पे जाएंगे, मैं यहाँ पे 10 वीएलपी करता हूँ, यहाँ पे अनस्टेक। ट्रांजैक्शन सारी यहाँ पे आपकी आर्बिट्रम में है तो यहाँ पे गैस भी बहुत ज़्यादा कम है। इसको हम करेंगे यहाँ पे कंफर्म। यहाँ पे अनस्टेक करने के बाद मैं इनको रिडीम कर सकता हूँ बैक टू यूएसडी। तो अमाउंट ऑफ वीएलपी मेरे ऑलमोस्ट दस डॉलर के हैं। मैं इसको करूँगा यहाँ पे मैक्सिमम, यहाँ पे मैं कर दूँगा रिडीम। तो मेरे पास यहाँ पे दस डॉलर वर्थ ऑफ यूएसडीसी जो है वो वापस आ जाएंगे। तो इसको एक बार कंफर्म कर लेते हैं। तो ये यूएसडीसी मेरे वॉलेट में वापस आ गए। मैं यहीं पर इन यूएसडीसी को यूज़ करके जो मेरे वॉलेट में आप देख सकते हैं वापस आ चुके हैं, यहाँ पर मैं आके इसको वापस वीएलपी यानी कि Vela Exchange में डाल सकता हूँ और यहाँ पे मैं इसकी trading कर सकता हूँ। तो मेरे फंड्स यहाँ पे डिपॉजिट हो गए। यहीं पे मैं market order, limit order, stop market, stop limit, long में या शॉर्ट में आके प्लेस कर सकता हूँ किसी भी पेयर पे जो यहाँ पर आप देख रहे हैं। सिमिलरली जितनी भी आप trading करेंगे उसके हिसाब से आपके लीडर बोर्ड में भी यहाँ पर आ सकता है नाम। डिपेंडिंग ऑन आप कितना लीडर बोर्ड में परफॉर्मेंस कर रहे हैं उसके हिसाब से भी आपको Airdrop मिल सकती है। बट मोर और लेस दो चार चीज़ें ही हैं जो आपको यहाँ पे करनी है। अगर आप पैसिवली अर्न करना चाहते हैं तो स्टेकिंग में जा सकते हैं। जो भी आपके पास यूएसडी पड़े हैं उनको यहाँ पर आके मिंट कर सकते हैं। मिंट करने के बाद यहाँ पे स्टेक कर देंगे तो आपको 55.9% एपीआर के हिसाब से रिवॉर्ड्स मिलने लग जाएंगे और ये रिवॉर्ड्स आके आप कभी भी क्लेम कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं क्योंकि मैंने एक बार रिडीम किया है तो मेरे जो रिवॉर्ड्स थे यहाँ पे ऑटोमेटिकली क्लेम हो गए। अब ये रिवॉर्ड्स जो, जो आपको मिल रहे हैं यहाँ पे वो आपको मिल रहे हैं ई वेला में। इनको आप टाइम टू टाइम आके क्लेम कर सकते हैं, या तो आप इनको पूरा रिडीम कर सकते हैं, डॉलर अमाउंट में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे जाएंगे वेला टू ई वेला में, जो आपको यहाँ पे ई वेला रिवॉर्ड्स मिले हैं उनको डायरेक्टली यहाँ पर आके आप स्टेक कर सकते हैं। तो ये आपकी डुअल स्टेकिंग यहाँ पर हो रही है और इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर रिवॉर्ड्स मिलेंगे। अगर आप स्टेक यहाँ पे नहीं करना चाहते तो सीधा सीधा आप यहाँ पर आके इसको वेला में कन्वर्ट कर सकते हैं और वापस यूएसडीसी में लगा सकते हैं। बट वो अभी सेलिंग वाला फंक्शनैलिटी यहाँ पर अभी अवेलेबल नहीं है। बट आप चाहें तो यहाँ पे स्टेक कर सकते हैं, वेस्ट कर सकते हैं और यहीं पे जो भी आपको स्टेकिंग वेस्टिंग के रिवॉर्ड्स होंगे यहाँ पर आके आप इनको क्लेम कर सकते हैं। बट फिलहाल यहाँ पे इनका एपीआर काफ़ी कम है, 3.64% ही है। बट ये भी एक ऑप्शन है, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा अमाउंट में है तो यहाँ पर आके आप इनको पैसिवली अर्निंग पर लगा सकते हैं। तो ये कुछ है अभी फ़िलहाल अभी Vela Exchange में बीटा फेज़ में है, काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है, काफ़ी कुछ यहाँ पर ये जो है वो लॉन्च कर सकते हैं और Airdrop भी दे सकते हैं जो बीटा में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो डेफिनेटली इसको मिस ना करिए। लिंक्स आपको एक बार फिर से नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.
पैसा ही पैसा होगा।